व्याद्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट आग में रोष्ट कर लेंगे अच्छे से तेल लगा ले सब परवल में तो सारे परवल में मैंने तेल लगा लिया है अच्छे से अब इनको हम रोष्ट कर लेते हैं आग में तो मैंने लिया है एक जाली जाली पर मैंने सारे परवल को बिठा दिया है आग में हम रोष्ट कर लेंगे सारे परवल को तो सारे परवल को हम इसे घुमा घुमा के रोष्ट कर लेंगे आग में तो सारे परवल को मैंने अच्छी तरी के से रोष्ट कर लिया है अब यह ठंडा हो जाए तो हम इसको छिल के साफ कर लेंगे सारे परवल को मैंने च्छी के साफ कर लिया है अब मिलूँगी ए ग्रैंडिंग जार इन सारे परवल को मैं इसमें डाल दूँगी आप चाहे तो परवल का बीच भी निकाल सकते हैं लेकिन मैं निकालूँगी नहीं और मैंने लिया है यहां पर 5 हरी मेट इसको भी आठ कर दूँगी 5 अच्छे लिया लसुन की कलिया इसको भी आठ कर दूँगी और मैं दूँगी इसमें स्वात के अनुसर नमग अब चटनी को हम बगर पानी के पीस लेंगे तो चटनी हमारा पीसा आ गया है अब मैं इसे कटोरे में निकाल लेती हूँ तो चटनी हमारा बनकर त्यार है मैंने कटोरी में निकाल लिया है चटनी को अब मैं इसके उपर से दूँगी थोड़ा सा धनिया पत्ता आप सब जरूर एक बार इस चटनी को ट्राइ करें बहुत अच्छा बनता है खाने में बहुत अच्छी लगती है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आप सबको मेरे आज यह चटनी का रेसिपी पसंद आया हो तो प्लिस मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अच्छी रेसिपी पाने के लिए मेरी चैनल को प्लिस सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाइंग आप्लिस सब्सक्राइब टेता हैं